नमस्कार साथियों, मैं कुणाल आप सभी का Sanskriti IAS यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं सतलज नदी की रेत में मिले एक दुर्लभ पदार्थ। ये पदार्थ सिर्फ भारत में ही दुर्लभ नहीं है बल्कि पूरे विश्व में दुर्लभ है, लेकिन उसके बावजूद यह हमें हमारे सतलज नदी की रेत में मिला है। तो कौन सा है वह दुर्लभ पदार्थ? तो देखिए, उस दुर्लभ पदार्थ का नाम है टैंटलम। ठीक है, तो ये बात आप लोग को ध्यान रखनी है कि टैंटलम की जो यह नई एक डिस्कवरी हुई है भारत के भविष्य के लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण कारक सिद्ध हो सकती है, क्योंकि इलेक्ट्रिसिटी के लिए जो भी प्रोडक्ट यूज़ होते हैं, जितने भी इलेक्ट्रिक प्रोडक्ट हम लोग यूज़ करते हैं, चाहे मोबाइल फ़ोन हो, टैबलेट हो वगैरह वगैरह, जो हमारे इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस के अंदर कैपेसिटर वगैरह भी लगते हैं, उन सभी के लिए यह बेहद खास होता है, महत्वपूर्ण होता है, वहीं सस्ता भी होता है। तो अब जितने भी विशेषज्ञ हैं वो मान रहे हैं कि यदि इसकी एक अच्छी खासी मात्रा यहाँ मिल जाती है तो यह भारत के लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण सिद्ध हो सकता है। तो इसकी खोज किसने की है? तो देखिए, आईआईटी रोपड़ की एक अच्छी खासी टीम इस क्षेत्र में काम कर रही थी काफ़ी लंबे समय से, उस टीम ने अब यह डिस्कवरी की है। तो इससे संबंधित प्रत्येक मामले को समझेंगे कि टैंटलम का यूज़ क्या है, कैसा यह धातु होता, हमारे लिए क्या-क्या परिवर्तन हो सकता है आने वाले समय में, और भारत के अलावा पूरे विश्व में इस धातु की क्या स्थिति है, हर एक पे हम लोग नजर डालेंगे। हालांकि उससे पहले ज़रूरी है कि आप नज़र डालें एक प्रश्न के ऊपर। यह जो प्रश्न आप लोग की स्क्रीन पे है, एक प्री में पूछे जाने वाला प्रश्न है, हो सकता है आपसे एग्जाम में यही पूछ ले। और भारत में जो यह टैंटलम की खोज हुई है ना, ये बात आप लोग को ध्यान रखनी है कि बहुत ही ज़्यादा खास है और यह खास खोज आने वाले एग्जाम में कहीं भी पूछी जा सकती है। वहीं एक नया खनिज भंडार हमें देखने को मिल रहा है, तो इस मामले में भी यह जो डिस्कवरी है आपके लिए प्रश्न बना सकती है। तो यदि आप लोग आंसर जानते हैं तो जल्दी से सिर्फ आंसर कमेंट करना है, नहीं जानते तो अंत तक बने रहिए, बहुत कुछ खास है आज के इस वीडियो में जानने समझने के लिए। खोज जिस टीम ने की है उस टीम को हेड कर रहे थे डॉक्टर रेशमी सेबेटियन। तो यह जो व्यक्ति हैं इनके द्वारा ही हर एक काम को लीड किया गया, यह उस टीम के अध्यक्ष थे। तो इनका नाम अभी बहुत अधिक चर्चाओं में पढ़ लीजिए, किसी वनडे एग्जाम में आपसे यह भी पूछा जा सकता है। चलते हैं टैंटलम की तरफ और समझते हैं इससे संबंधित प्रमुख बिंदुओं को। तो देखिए, टैंटलम का दरअसल जो नाम है, यह नाम क्यों दिया गया है, ठीक है, इसके पीछे एक लंबी कहानी ये आपको समझ लेनी है। एक ग्रीक पौराणिक व्यक्ति था, ठीक है, उस व्यक्ति का नाम था टेंटलस, ठीक है। अब ये जो टेंटलस था यह एक अमीर व्यक्ति था, उस समय एक राजा हुआ करता था अनातोलिया के एक शहर के अंदर। अब इसकी जो कहानी है ना वो अपने आप में खास है। इसकी कहानी क्या है कि ऐसा माना जाता है कि एक समय इसने देवताओं को आमंत्रित किया भोज पे, और भोज के अंदर इसने अपने बेटे को ही सर्व किया, जिससे कि जो देवता थे वो नाराज हो गए। उसके बाद इसको एक खास सजा दी।
इसको जो सजा दी थी वो सजा यह थी कि इसको एक पानी के तालाब में खड़ा रहना है, लेकिन जब जब यह पानी पीने का प्रयास करेगा तो पानी की मात्रा कम हो जाएगी, और जब जब यह फल, इसके सर पे बहुत सारे फल रख दिए थे, और जब जब इसने फल खाने का प्रयास किया तो टहनी अपने आप ही पीछे हो जाती थी। तो इससे ही इसको नाम को जोड़ा गया। रीजन क्या था कि जिस समय यह जो टेंटेलम नाम का पदार्थ है जब यह मिला तो ऐसा पाया गया कि यह अप्रभावी है, यानी कि इसको एसिड में डाल दोगे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, वह इसके ऊपर कोई भी प्रभाव नहीं डाल पाएगा। इसके अपनी जो क्षमता है प्रभावित होने की वह बहुत ही कम है, और इसका जो गलनांक है यानी कि जिस टेम्परेचर पर आप इसको गलाएंगे वह भी बहुत ही ज़्यादा अधिक है। तो इस वजह से इसे यह जो नाम है टेंटलम यह दे दिया गया था। हालांकि कहानी जो है यह कहानी एग्जाम में तो नहीं पूछी जाएगी, लेकिन इस किस्से से आप ना इसका नेचर जो है ना, इसके नेचर को याद रख सकते हैं कि कैसा इसका नेचर है। तो देखिए धातु दुर्लभ है पूरी दुनिया के मामले में ही, ठीक है, लेकिन इसके परमाणुओं की जो संख्या है वो 73 है, यह आप याद रख सकते हैं, हो सकता है एग्जाम में पूछ लिया जाए। कैसा है इसका नेचर? तो देखिए इसका जो कलर रहता है वो ग्रे रहता है, ठीक है, दूसरा टाइप का आपको यह मेटल दिखेगा जहां भी दिखेगा। वेट अच्छा खासा होता है और अत्यंत कठोर भी यह होती है। लेकिन जब कभी भी आप शुद्ध मात्रा में टेंटेलम को प्राप्त करेंगे तो ये बात ध्यान रखिएगा कि शुद्ध मात्रा के अंदर कलर तो इसका ग्रे ही रहेगा, ठीक है, कठोर रहेगी, भारी रहेगी, लेकिन कठोरता के बावजूद क्या होगा कि इसका एक नेचर बदलेगा और बहुत ही अधिक लोचशील हो जाएगी। अगर आप इसका रूप चेंज करना चाहेंगे तो बहुत ही रूप इसका अच्छे से चेंज कर सकते हैं, और आप इसको बहुत ही ईजिली शुद्ध रूप में जब इसको प्राप्त कर लेंगे तो उस समय आप इसको बहुत ही ईजिली पतले तार में या थ्रेड के अंदर अच्छे से कन्वर्ट कर पाएंगे। यह इतनी अधिक लोचशील बन जाती है शुद्ध रूप में जाने के बाद, ठीक है, इतना क्लियर है। इसकी एक खास विशेषता यह भी है कि यह संक्षारण प्रतिरोधी धातुओं में से एक है। संक्षारण क्या होता है कि जो धीरे-धीरे वायु के संपर्क में आने पर, ऑक्सीजन के संपर्क में आने पर अपना क्षरण करता है। धीरे-धीरे इसकी जो मात्रा होगी, इसकी जो क्वालिटी होगी, इसका जो नेचर होगा वह धीरे-धीरे डेप्रिसिएशन में जाएगा और धीरे-धीरे इसकी गुणवत्ता खराब होगी। तो यह एक संक्षारण प्रतिरोधी धातु है, यानी कि बहुत ही अधिक सिक्योर है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जब कभी भी यह धातु किसी के भी संपर्क में आती है तो उस दौरान इसके ऊपर ऑक्साइड की एक परत बन जाती है और वह ऑक्साइड की जो परत होती है यह इसको बहुत ही अधिक सेफ रखती है, सुरक्षित रखती है। और इतना भी ध्यान रखिए आप लोग कि एसिड जिसको अच्छे से अच्छे पदार्थ को गलाने के लिए प्रयोग किया जाता है, अच्छे से अच्छी धातु को गला देता है, अगर एसिड से भरे हुए किसी बर्तन में भी अगर आप टेंटलम को डाल देंगे उसके बावजूद यह पूरी तरह से सुरक्षित रहेगा, इस पर कोई भी प्रभाव एसिड नहीं डाल सकता। यह भी इसकी एक खास बात है। क्लियर है बात सारी आप लोग को। और ऐसा माना जाता है, अमेरिकी विशेषज्ञ हैं, उन्होंने ऐसा भी बताया है कि देखिए 150 डिग्री सेल्सियस से अगर टेम्परेचर कम रहता है तो उस कम टेम्परेचर पे इसके अंदर रासायनिक परिवर्तन नहीं होते कभी भी। यानी कि जनरली हम देखते हैं कि यह टेम्परेचर नेचुरली तो नहीं होता, नेचुरली हो सकता है नहीं, मशीन के माध्यम से या किसी और स्थिति में जाकर के होगा। तो इसीलिए बताते हैं कि अगर सामान्य तापमान के अंदर टेंटेलम का कोई भी पदार्थ रहता है तो उस स्थिति में इसकी जो रासायनिक परिवर्तन की क्षमता होती है वह बहुत ही ज़्यादा कम होती है, बहुत ज़्यादा, ठीक है। हालांकि उसके बावजूद अगर आप इसको प्रभावित करना कभी चाहते हैं तो उसके लिए कुछ खास आपको चाहिए होंगे केमिकल्स, जिनमें नाम शामिल है हाइड्रोफ्लोरिक एसिड का, फ्लोराइड आयन युक्त अम्लीय समाधान का, साथ साथ में मुक्त सल्फर ट्राइऑक्साइड का। यह ही ऐसे जो पदार्थ हैं जो इसको प्रभावित कर सकते हैं, लेकिन बहुत अधिक प्रभावित यह भी इसको नहीं कर सकते, ये बात भी आप लोग को ध्यान रखनी है, ठीक है। गलनांक की बात आपको बताई थी कि इसको हम मेल्ट कैसे कर सकते हैं, तो देखिए इसको मेल्ट करने के लिए बहुत ही अधिक हाई टेम्परेचर चाहिए होता है, और जो यह हाई टेम्परेचर होता है आपको ध्यान रखना है कि यह लगभग 3000 डिग्री सेल्सियस का होता है हाई टेम्परेचर, यानी कि इतने अधिक तापमान तक अगर आप इसको ले जाएंगे तो ही यह पिघलेगा, वरना नहीं पिघलेगा, यह भी खास बात है। अब पूरी दुनिया में सिर्फ तीन ऐसे पदार्थ हैं जिनका मेल्टिंग पॉइंट इससे अधिक है, तो क्या क्या है वह पदार्थ? टंगस्टन, रेनियम और आज्मियम। यह ऐसे पदार्थ है जिनका मेल्टिंग पॉइंट इससे अधिक है, इसके अलावा बाकी सबका मेल्टिंग पॉइंट इससे कम है। क्लियर बात है। तो ये भी आप याद सकते हैं, किसी वनडे एग्जाम में आपसे यह बात भी पूछी जा सकती है, तो आप यह भी ध्यान रखिएगा। चलिए इसके साथ साथ आपको ध्यान रखना है कि इसकी खोज कैसे हुई। तो देखिए खोज जो हुई थी इसकी वह हुई थी 1802 में। एक व्यक्ति थे, ठीक, यह स्वीडिश रसायन शास्त्री ही थे जिनका नाम था एंडर्स गुस्ताफ एकेनबर्ग। शुरुआत में इन्होंने ही इसकी खोज की थी, ठीक है। कहाँ पे? येटरबी स्वीडन से इनको कुछ खनिज पदार्थ हुए थे, उन खनिज पदार्थों में इनको टेंटेलम मिला था। लेकिन जिस समय शुरुआत में ये डिस्कवरी हुई, अब जब कभी भी कोई व्यक्ति किसी नई खोज को करता है, है ना, जैसे कि अभी आईआईटी रोपड़ ने सतलुज में से टेंटेलम निकाला, तो वह चर्चाओं में आ जाती है, सब जानने समझ लगते हैं, वह भी चाहता है कि बाकी लोग जाने, उसकी डिस्कवरी को रिकॉग्नाइज करें। ऐसी स्थिति में जब यह जो हमारे एकेनबर्ग साहब थे, इन्होंने इसकी डिस्कवरी की तो बाकी लोगों को बताया। लेकिन जिस समय वह जो मेटल था, ठीक है, जो टेंटेलम का मेटल था, जब वह बाकी लोगों तक पास गया, बाकी जो साइंटिस्ट थे उन्होंने उसको देखा, तो उन्होंने सिर्फ इतना माना कि यह नायोबियम का ही एक रूप है, ठीक है, इसके अलावा और यह कुछ नहीं है, यानी कि उन्होंने मान लिया कि नायोबियम ही है, और जहां जहां नायोबियम प्रयोग होता है दरअसल प्रयोग तो यह भी उस तरह से ही होता है, तो उन्होंने माना कि नायोबियम ही है और कुछ नहीं है। लेकिन नायोबियम की तुलना में इसकी जो क्षमताएं थी वह बहुत ही ज़्यादा अधिक थी। पर सामने कब आई, तो ये सब बातें हमें 1866 में पता लगी। उस समय एक और वैज्ञानिक थे जिनका नाम था जीन चार्ल्स गैलिसार्ड डी मेरिग्नेक, ठीक है, याद पूरा नहीं रख सकते तो इतना जरूर याद रखिएगा, मेरिग्नेक साहब थे। उस समय जब मेरिग्नेक साहब ने पूरी रिसर्च की नायोबियम के ऊपर और टेंटलम के ऊपर, तो उन्होंने बताया जी हाँ, वास्तव में ये दो अलग अलग पदार्थ ही हैं, इसका नेचर अलग है और नायोबियम का नेचर अलग है। आप टेंटेलम का प्रयोग करते हुए बहुत ही अधिक क्रांतिकारी परिवर्तन कर सकते हैं। यह सब चीजें जब यहाँ पर स्पष्ट हो गई तब जाके टैंटलम को ग्लोबली रिकॉग्नाइज किया गया और जहां जहां पर इसके भंडार मिलने लगे, फिर आप जिस भी प्रकार से इसका प्रयोग कर सकते थे उस प्रकार से आपने इसका प्रयोग करना शुरू कर दिया। हालांकि आज के समय में अगर हम देखें कि कहां कहां इसके भंडार हैं तो पता लगता है कि ऑस्ट्रेलिया और ब्राजील दो ऐसे खास देश हैं जहां पर इसके लगभग बासठ प्रतिशत भंडार पाए जाते हैं। पूरी दुनिया में जितना टैंटलम पाया जाता है, पहली बात तो दुर्लभ है, पर दुर्लभ के बावजूद जो मुख्य स्रोत हैं वह ऑस्ट्रेलिया और ब्राजील के पास है। लेकिन इसके अलावा भी कुछ देश हैं जहां पर कुछ कुछ मात्रा में टैंटलम मिल जाता है, जिसमें नाम शामिल है चीन का, कांगो लोकतांत्रिक गणराज्य, इथोपिया, फ्रांस, मोजाम्बिक, रशिया और रवांडा। यह ऐसे देश हैं, इनके पास भी थोड़े थोड़े भंडार इसके हैं अभी इस मात्रा में, ठीक है। हालांकि आप जानना चाहते होंगे कि भारत में हाँ कितना है, तो देखिए अब तक हम लोग के पास जो डाटा है पुराना, वो डाटा यह कहता है कि भारत में टैंटलम का एक भी रिजर्व नहीं है, कहीं भी नहीं है यह खनिज हमारे पास में। हालांकि जिस प्रकार से अभी यह सतलज की रेत के अंदर से निकल के आया, तो अभी इसकी प्रॉपर डिस्कवरी होगी, पता लगाया जाएगा कि सतलुज के अंदर ही है या पीछे से आ रहा है या कोई एक खास लोकेलिटी है जहां पर अभी यह रिजर्व है। इसकी एक प्रॉपर रिसर्च होनी अभी बाकी है, तब बाकी चीजें पता लगेंगी कि क्या क्या और इससे जुड़ी हुई चीजें हो सकती हैं। लेकिन इसका उपयोग क्या करना है ये बात भी आप लोग को पता होनी चाहिए। तो देखिए इसका जो उपयोग होता है मुख्य रूप से इलेक्ट्रॉनिक्स और सेमीकंडक्टर के लिए किया जाता है, ठीक है। अब कहाँ पर, जैसे कि इलेक्ट्रॉनिक्स जो होते हैं हमारे जितने भी आइटम है उसमें कैपेसिटर लगते हैं, ये आपने देखा होगा ना, जैसे पंखा होता है, पंखा चलता है उसके ऊपर एक छोटी सी डब्बी होती है गोल गोल सी, है ना, देखा होगा आप लोगों ने। तो वह जो गोल गोल सी छोटी डब्बी होती है उसको एक कैपेसिटर कहते हैं। जनरली यह सभी जगह पे देखने को मिलेगी, कोई भी इक्विपमेंट आप देख लीजिए, ठीक है। तो देखिए कैपेसिटर जो होता है दरअसल वो ना इलेक्ट्रिसिटी स्टोर करने के काम में आता है। तो यहाँ पर वही सब बात समझनी है आप लोग को कि जो कैपेसिटर होता है, कैपेसिटर के अंदर अगर आप टैंटलम लगा देते हैं तो किसी और धातु के तुलना में यह अधिक एनर्जी स्टोर कर सकता है, यानी कि इसका एक छोटा सा टुकड़ा भी बहुत ही अधिक एनर्जी स्टोर कर सकता है और बिना किसी लीकेज के। तो यानी कि आपका जो भी पदार्थ होगा वह लंबा चलेगा, कैपेसिटर उसका जो होगा वह लंबे समय तक आप उपयोग कर पाएंगे। यह इन सभी मामलों में खास होता है। इसके साथ साथ ही अगर हम जब भी स्मार्टफोन तैयार कर रहे हैं, लैपटॉप तैयार कर रहे हैं या डिजिटल कैमरे तैयार कर रहे हैं, उन सब के अंदर भी आप टैंटलम का प्रयोग कर सकते हैं, जिससे कि आपका जो भी उपकरण है वह एक आदर्श स्थिति में पहुंच जाएगा, खास हो जाएगा आपके लिए और आप उसका अच्छे से प्रयोग भी कर पाएंगे। क्लियर है? इतना ही नहीं, इसका जो उपयोग है वह आप लोग रासायनिक संयंत्रों में भी कर सकते हैं, परमाणु ऊर्जा संयंत्रों में भी कर सकते हैं, हवाई जहाज़ों और मिसाइलों के जो तैयार होते हैं अलग-अलग पार्ट, उसके अंदर भी इसका उपयोग कर सकते हैं। यह इतना अधिक खास है। इसके अलावा एक खास बात आपको यह भी देखनी है कि शारीरिक जो तरल हमारे पदार्थ होते हैं उनके साथ ही किसी प्रकार की क्रिया नहीं करता। यानी कि मान लीजिए कि अगर किसी व्यक्ति ने गलती से कभी टैंटलम खा लिया तो कई बार होता है कि ऐसे पदार्थ हमारे शरीर में पहुंचते हैं तो एक रिएक्शन होता है और बहुत बार देखते हैं कि लोगों की जान चली जाती है। लेकिन टैंटलम इस मामले में भी खास है कि अगर हम कभी सर्जरी के रूप में या किसी मेडिकल इक्विपमेंट के रूप में उसका प्रयोग करते हैं तो भी यह हमारे लिए बड़े परिवर्तन ला सकता है। आप सभी को पता है सर्जरीज होती हैं, बहुत सारे लोगों के जैसे एक्सीडेंट हो जाते हैं, हड्डियाँ टूट जाती हैं, तो वहाँ पर हम अलग अलग चीज़ों का प्रयोग करते हैं। तो अगर उस जगह पर हम टैंटलम का प्रयोग करें तो यह हमारे लिए बहुत खास हो सकता है। और जितने भी हमारे प्रत्यारोपण संबंधी उपकरण होते हैं, जो भी काम होते हैं, उन सब के अंदर हम इसको प्रयोग कर सकते हैं। क्लियर है बात सारी? तो इतना अधिक खास है कि इसको इलेक्ट्रॉनिक्स के रूप में प्रयोग कर रहे हैं, सेमीकंडक्टर में प्रयोग कर रहे हैं, अलग अलग जो हमारे प्लांट्स हैं या हवाई जहाज बनाना है या मिसाइलों के लिए प्रयोग में लेना है, वहाँ यूज़ कर सकते हैं। शरीर के अंदर कोई क्रिया नहीं करता किसी भी घटक के साथ में, किसी भी पदार्थ के साथ में, तो वहाँ भी हम कभी भी सर्जरीज वगैरह में उपयोग कर सकते हैं। इसके साथ साथ आपको एक खास बात ध्यान रखनी है कि जो टैंटलम कार्बाइड होता है और जो ग्रेफाइट होता है, अगर हम इन दोनों को मिला देते हैं तो इससे एक ऐसा पदार्थ बनता है जिसको आज के समय में दुनिया में बहुत ही अधिक ठोस माना जाता है। ठोस का प्रयोग कहाँ है ये भी समझ लीजिए आप लोग। तो देखिए उस पदार्थ को हाई स्पीड मशीन टूल्स को काटने के लिए प्रयोग में लिया जाता है, यानी कि इतना अधिक वह शार्प होता है और स्ट्रांग होता है कि ऐसे ऐसे काम भी कर लेता है। यह अब तक सबसे ज़्यादा कठोर सामग्रियों में से एक माना जाता है। क्लियर है बात? तो टैंटलम के जो प्रयोग है वह बहुत अधिक व्यापक है। अगर हमें अच्छी खासी मात्रा इसकी मिल जाती है तो ये बात आपको ध्यान रखनी है कि हमारे लिए क्रांतिकारी परिवर्तन लाएगा। केवल हमारे लिए ही नहीं बल्कि हम एक्सपोर्ट जो हम लोग करते हैं उस एक्सपोर्ट को हम बढ़ा सकते हैं और अच्छे उपकरण बना करके हम वैश्विक बाजार में अपनी एक स्थिति सुनिश्चित भी कर सकते हैं। हालांकि अभी भी ये परचेज सुधरेंगी, ग्लोबल मार्केट में एक चेंज आएगा और हम लोग के लिए बहुत ही फायदे का विषय ही है, सब कुछ हो जाएगा। तो इसलिए संभावना है कि भारत फिर एक बार सोने की चिड़िया बन सकता है अगर यह जो धातु है हमारे पास अच्छी मात्रा में आ जाती है तो। क्लियर है इतनी बात सभी को? तो अभी तक देखा जा रहा है, माना जा रहा है कि मुख्य रूप से एल्यूमिनियम और साथ साथ में प्लैटिनम को यह रिप्लेस करेगा। प्लैटिनम के बारे में आपको पता है कि भाई एक महंगी धातु होती है, तो हम देख सकते हैं कि प्लैटिनम को यह आने वाले समय में रिप्लेस कर सकता है। वहीं एल्यूमिनियम के बारे में माना जाता है कि कम मात्रा में स्टोर करता है एनर्जी, तो उससे बहुत ही अच्छा होता है टैंटलम और अच्छी मात्रा में एनर्जी को स्टोर कर सकता है। तो खास तौर पे इन दोनों को रिप्लेस करने के एक नई वस्तु, नए पदार्थ के रूप में अभी फिलहाल इसको देखा जा रहा है। खैर चलिए अभी वीडियो में बस इतना ही। तो जो एक प्रश्न आप लोग को दिखाया गया था शुरू में खास था, अब मुझे पता है कि आप लोग अच्छे से इस प्रश्न का आंसर दे सकते हैं। तो जल्दी से आंसर आप कमेंट कर दीजिए, देखते हैं कितने लोगों ने पूरी क्लास को अच्छे से समझ लिया है। फिर अगली वीडियो में हम लोग मुलाकात करते हैं कुछ खास बातों के साथ और ऐसे ही पढ़ते समझते हुए रेगुलरली आगे बढ़ते रहेंगे। हालांकि आपको आंसर भी चाहिए होगा प्रश्न का, तो देखिए प्रश्न का आंसर आपकी स्क्रीन पर है, तो बताइए कितने लोग का आंसर सही है। कहीं अगर प्रश्न समझने में कोई दिक्कत है वह भी आप मुझे बता सकते हैं। अगली वीडियो में फिर मिलते हैं कुछ नई बातों के साथ, नए विषयों के साथ। ऐसे ही बने रहिए Sanskriti IAS के साथ में। Thank you so much.